इस वीडियो में हम अब Share Market का आगे के ऑप्शंस देखेंगे। अब हमें अगर किसी कंपनी का या किसी सोने चांदी का पर लेन देन करना हो तो कैसे करेंगे? तो चलिए पहले हम चांदी से शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको वॉच विंडो बोलते हैं इस एरिए को। तो देखिए यहाँ पर सर्च लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है जीरो बटा पचास। इसका मतलब क्या होता है कि आप पचास कंपनियों के नाम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी तक आपने जीरो को ऐड कर रखा है। पचास कंपनी में सोना चांदी भी, भी शामिल हो सकता है। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा S I L V E R M I C. तो देखिए silver M I C, silver M I C का मतलब होता है चांदी एक किलो। इन्होंने ऐसा ही कोड बना रखा है। तो सिल्वर एम आई सी करने पर आप देखेंगे यहाँ पर चार ऑप्शन आ गए हैं। एक में लिखा हुआ है सिल्वर एम आई सी नवंबर और एफ यू टी फ्यूट। फ्यूट का मतलब होता है फ्यूचर, मैं इसका मतलब बताता हूँ। इसमें नवंबर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है इक्कीस फरवरी। ये इक्कीस फरवरी नहीं है, ये दो हज़ार इक्कीस है। इक्कीस का साल फरवरी का महीना, यानी कि फरवरी के लास्ट तक। यह है दो हज़ार इक्कीस का साल अप्रैल तक और यह है दो हज़ार इक्कीस जून तक। तो ये इनको कहा जाता है, अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। अगर आपको ने सबसे पहले वाले को क्लिक कर दिया तो ये ऐसे सेलेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इसका मतलब क्या होता है, अब इस सिल्वर में तीन चीज़ें हैं। एक तो है F U T foot. Foot का मतलब होता है फ्यूचर। फ्यूचर का मतलब कि आप नवंबर ख़त्म होने तक आप इसमें अगर आपने बाई कर लिया तो आप इसको नवंबर के अंत तक रख सकते हैं। उसके बाद ये अपने आप ही ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। यानी कि जैसे नवंबर में तीस दिन होते हैं तो तीस नवंबर तक अगर आपने बाई कर लिया तो आप तीस नवंबर तक अपने पास रख सकते हैं। उसके बाद ये अपने आप सेल हो जाएगा, लेकिन उससे पहले आप कभी भी सेल कर सकते हैं। और अभी का जो भाव है बासठ हज़ार चार सौ। ये जो भाव है ये हर सेकंड बदलता रहता है, लेकिन आज शनिवार है, शनिवार और एतवार को हफ्ते में दो दिन मार्केट बंद रहता है। तो दो दिन आपको देखेंगे कि इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये फिक्स रहेगा। यहाँ देखिए जीरो बटा पचास था, अभी एक बटा पचास हो गया, क्योंकि आपने एक आइटम इसमें ऐड कर ली है, इसलिए एक बटा पचास हो गया। अगर इसको हटाना हो तो देखिए जैसे आप इसके ऊपर माउस लेके आते हैं, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः बटन आ जाते हैं। पहला बटन है बाई, दूसरा बटन है सेल, तीसरा बटन है मार्केट डेप्थ, चौथा है चार्ट, पांचवा है डिलीट और छठा है मोर। मोर में दबाएंगे तो और ऑप्शन आ जाएंगे जैसे पिन, चार्ट, टेक्निकल्स और सेट अलर्ट।
तो इनमें से जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो मैं आपको बताऊंगा। तो जब भी आपको बाई करना है आप बाई दबाएंगे, जब सेल करना है तो आप सेल दबाएंगे। मार्केट डेप्थ क्या होता है कि इसको दबाएंगे तो एक ऐसे चार्ट आ जाता है, ये सिर्फ देखने के लिए होता है, और इसको दबा देंगे तो बंद हो जाएगा ये। इसके बारे में मैं आपको बाद में बताता हूँ। ये चार्ट है, और अगर आपने डिलीट दबा दिया तो देखिए ये जो आइटम आपने यहाँ पर ऐड की थी वो यहाँ से हट गई, और देखिए यहाँ पर जो ये वन था ये फिर से ज़ीरो हो गया है। फिर से आपको ऐड करना हो तो यहाँ पर फिर से क्लिक करिए और यहाँ लिखिए सिल्वर एम आई सी, जिसके ऊपर आप देखिए चार ऑप्शन है ये, जिसके ऊपर माउस लेके आएंगे ये साइड में बटन आते रहेंगे। ये थोड़ा डिस्टर्ब करते हैं, इनको हटाना हो तो माउस को थोड़ा नीचे ले आए ऐसे साइड में, तो वो जो बटन है ये बटन नहीं आएंगे, बटन हट जाएंगे। यहाँ पर एम सी एक्स लिखा रहता है, आप साइड में देखिए M C X, M C X stock exchange का नाम है। जैसे एक स्टॉक एक्सचेंज होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ये मल्टीपल कमोडिटी एक्सचेंज बोलते हैं इसको। तो इसके थ्रू ही, इसके द्वारा ही सोना चांदी का लेन देन होता है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज सोना चांदी का लेन देन नहीं करता, वो खाली कंपनियों के शेयर का करता है। तो इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पर कुछ भी लिखा हो हमें तो इससे मतलब है आगे का जो है। तो अब इनमें से जोन सा भी ऐड करना उसमें क्लिक कर दें। तो हमें इनमें से जो सबसे नज़दीकी महीना होता है उसमें क्लिक मारना चाहिए, क्योंकि उसमें लेन देन सबसे ज़्यादा होता है। जो जितना दूर का होगा उसमें लेन देन उतना कम होगा, तो उसमें फिर हम अच्छी से ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, लेन देन अच्छी से नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए सबसे नज़दीक नवंबर वाला। तो देखिए ऐड करते साथ ही ऐसे ये ऐड हो जाता है। अब अगले वीडियो में हम इससे आगे के बारे में बताएंगे। धन्यवाद।